तो बात राजधानी दिल्ली की कर लेते हैं, जहां पर मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कैबिनेट की बैठक के बाद कहा कि इस साल सरकार ने पद्म पुरस्कारों के लिए केंद्र सरकार को केवल डॉक्टरों और पैरामेडिकल कर्मियों के नाम भेजने का फैसला लिया है। पद्म पुरस्कारों की सिफारिश के लिए 9,427 लोगों ने मेडिकल से जुड़े 740 लोगों के लिए नाम सुझाए थे और दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया की अध्यक्षता वाली समिति ने इन नामों को परखने के बाद 3 डॉक्टरों के नाम पद्म अवार्ड के लिए फाइनल किए हैं। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने बताया कि ILBS अस्पताल के doctor NK Sarin, Loknayak hospital के doctor Suresh Kumar, Max hospital के group medical director doctor Sandeep Budhiraja के नाम पद्म पुरस्कारों के लिए केंद्र को भेजे जाएंगे। समिति ने जिन 3 लोगों के नाम पद्म पुरस्कारों के लिए चयनित किए हैं, उनके बारे में केजरीवाल ने बताया कि सरीन साहब ILBS के वाइस चांसलर हैं। उन्होंने दिल्ली सरकार की सबसे पहली RT-PCR test facility शुरू की थी। उन्होंने ये टेस्ट तब शुरू किया जब कोई इसे नहीं कर पा रहा था और इसके बाद उन्होंने दिल्ली की पहली जीनोम सीक्वेंसिंग लैब शुरू की, जो कि अपने आप में state of the art lab थी, जबकि इससे पहले सारे सैंपल NCDE भेजने पड़ते थे और इस पर सैंपल में ये पता चला है कि जो भी वायरस आया है वो किस तरह का वायरस है। कोरोना लहर के दौरान उन्होंने लोगों की खूब सेवा की और जब ज़रूरत पड़ी तो उन्होंने दिल्ली सरकार को गाइडेंस भी दी है। वहीं डॉक्टर सुरेश कुमार के बारे में बताते हुए मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा कि लोकनायक अस्पताल के मेडिकल डायरेक्टर ये हैं और उन्होंने अपने यहाँ के एक यूनिक फैसिलिटी भी शुरू की है। कोरोना मरीज अपने रिश्तेदारों से नहीं मिल सकते थे और ऐसे में इन्होंने यूनिक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की व्यवस्था शुरू की, जिससे मरीज अपने रिश्तेदारों से बात कर सकते थे। इन्होंने भी अपने यहाँ जीनोम सीक्वेंसिंग सुविधा शुरू की। दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल ने तीसरे डॉक्टर के बारे में जानकारी देते हुए कहा कि doctor Sandeep Budhiraja Max group के मेडिकल डायरेक्टर हैं। इनके अस्पताल में केवल दिल्ली ही नहीं बल्कि पूरे देश से लोग इलाज कराने के लिए आते हैं। उन्होंने उनके इलाज किए और देश का सबसे पहला प्लाज्मा ट्रीटमेंट उन्होंने ही शुरू किया। डॉक्टर बुद्धिराजा की ही देखरेख में हजारों मरीज देखे गए और उनका इलाज किया गया। तो दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने कैबिनेट बैठक की। कैबिनेट बैठक के बाद 3 नाम फाइनल किए गए हैं। 2022 के पद्म पुरस्कारों के लिए ये नाम फाइनल किए गए हैं, जिनके नाम में 3 डॉक्टरों के नाम पद्म अवार्ड के लिए भेजे जाने का फैसला सीएम केजरीवाल ने किया है। उन्होंने पहले ही ऐलान कर दिया था कि इस बार पद्म पुरस्कारों के लिए जो नाम है वो आगे सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर और पैरामेडिकल के भेजे जाएंगे और इस पर उन्होंने लोगों से भी उनकी राय मांगी थी, सुझाव मांगे थे कि किस डॉक्टर को ये जो पुरस्कार हैं वो मिलने चाहिए। और इसके बाद पद्म पुरस्कारों की सिफारिश के लिए 9,427 लोगों ने मेडिकल से जुड़े 740 लोगों के नाम सुझाए थे और उसके बाद एक समिति बनाई गई जिसके अध्यक्ष उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया हैं। उन्होंने अध्यक्षता इसकी की और तमाम चीज़ें परखने के बाद 3 डॉक्टरों के नाम को फाइनल किया गया है पद्म अवार्ड के लिए, जिनके नाम आगे केंद्र सरकार को भेजे जाएंगे। इन 3 नामों में डॉक्टर SK Sarin ILBS अस्पताल के हैं और लोकनायक हॉस्पिटल के डॉक्टर सुरेश कुमार हैं, मैक्स हॉस्पिटल के ग्रुप मेडिकल डॉक्टर संदीप बुद्धिराजा के नाम पर पद्म पुरस्कारों के लिए केंद्र सरकार को भेजे जाने के लिए सहमति बनी है। तो दिल्ली सरकार ने ये पहला कदम उठाया जिसमें उन्होंने साफ तौर पर कहा कि इस बार पद्म अवार्ड के लिए जो नाम है वो सिर्फ और सिर्फ डॉक्टरों के भेजे जाएंगे। तो ज़्यादा जानकारी के लिए संवाददाता राजीव तिवारी हमारे साथ दिल्ली से जुड़ चुके हैं। राजीव, जिस तरीके से कल कैबिनेट की बैठक हुई और उसके बाद ये फैसला लिया गया कि 3 डॉक्टरों के नाम सुझाए जाएंगे, इन 3 डॉक्टरों के बारे में जरा बताएं।
देखिए, बिल्कुल बता दें, जिस तरीके से लगातार कहीं ना कहीं पद्म अवार्ड के लिए केंद्र सरकार के द्वारा दिल्ली सरकार से और राज्यों से भी नाम मांगे गए थे कि आप बताइए कि किन किन नामों को चयन किया जाएगा, मगर दिल्ली सरकार ने कमेटी के माध्यम से लगभग कह सकते हैं 9,427 कह सकते हैं नामों को सुझाया गया था और उसके अंदर से 740 नाम जो हैं वो सुझाए गए और उसके अंदर से भी अब 3 नाम सेलेक्ट कर दिए गए हैं। और लगातार कहीं ना कहीं यही कोशिश की जा रही है कि पद्म अवार्ड है उसके लिए जो पैरामेडिकल स्टाफ के लोग हैं या फिर डॉक्टर जो है जिन्होंने कोरोना टाइम के अंदर प्लाज्मा के लिए या फिर कहें और जो सुविधाओं के लिए लोगों की मदद की थी और कहीं ना कहीं कोरोना काल के अंदर सबसे ज्यादा डॉक्टरों ने ही मदद की थी और कहीं ना कहीं लोगों के लिए जान बचाने के लिए सामने आए थे। मगर उसी को लेकर अब दिल्ली सरकार ने यही चाहती है कि डॉक्टरों को ही पद्म अवार्ड मिले और उसके लिए कहीं ना कहीं 3 नाम सुझाव भी दिए गए हैं, जो एक RML से है, एक LNJP से है और एक कहते हैं मैक्स हॉस्पिटल से है। मगर लगातार कहीं ना कहीं इन तीनों नामों को सुझाने के साथ साथ कहीं ना कहीं पैरामेडिकल मेडिकल जो स्टाफ है उनके नाम भी सुझाए गए हैं। और मगर लगातार जिस तरीके से कोरोना काल के अंदर स्थिति को कंट्रोल किया गया है, यहाँ तक कि प्लाज्मा जो बैंक बनाया गया, प्लाज्मा के थ्रू लोगों का इलाज भी किया गया, क्योंकि फर्स्ट टाइम जो कोरोना आया था उसके जो स्थिति थी वो कहीं ना कहीं चौंकाने वाली थी और कहीं ना कहीं उस टाइम पर सुविधाएं भी नहीं थी, सिर्फ एक प्लाज्मा ही ऐसा माध्यम था जिससे जिसके द्वारा इलाज किया जा रहा था। जी।
राजीव, इन्होंने जो काम किए हैं कोरोना काल में उस पर भी विस्तार से बताएं। जिस तरीके से खुद सीएम ने बताया कि काफ़ी फैसिलिटीज़ जो हैं वो इन डॉक्टरों ने खुद शुरुआत उनकी की थी।
देखिए, बिल्कुल सही कहा आपने। बात करें जिस तरीके से ILBS अस्पताल की, तो उसके अंदर भी जो तुम्हारे क्या कहते हैं जो डॉक्टर हैं उन्होंने ही नाम भी सुझाए गए हैं। SK समीरन करके नाम जो है उनका भी नाम सुझाया गया है। LNJP के डॉक्टर है, RML के डॉक्टर है, मैक्स के भी डॉक्टर हैं। लगातार जिस तरीके से नाम सुझाए गए हैं, उन्होंने जो सुविधाएं दी थी जनता को, कहीं ना कहीं वो प्लाज्मा क्या कहते हैं जो RML के डॉक्टर थे उन्होंने भी कहीं ना कहीं प्लाज्मा के लिए बड़ा बड़ा कदम उठाया गया था, प्लाज्मा बैंक बनाया गया, प्लाज्मा के द्वारा ही लगातार कहीं ना कहीं नाम सुझाए गए थे। संदीप जी का नाम लिया गया था, जिसके अंदर क्या कहा गया था कि संदीप जी ने भी बड़ी सुविधाएं जनता को दी है और कहीं ना कहीं दिल्ली सरकार की जो मुश्किलें थी यानी कोरोना टाइम के अंदर वो कहीं ना कहीं दूर करते हुए नजर आए थे। मगर जिस तरीके से स्थिति को कंट्रोल किया गया था डॉक्टरों के द्वारा, उससे साफ जाहिर है कहीं ना कहीं डॉक्टरों का नाम ही पद्म अवार्ड के लिए जाना चाहिए था। मगर जिस तरीके से पैरामिलिट्री स्टाफ की बात करें तो वहां पे भी जिन लोगों ने मदद की थी, यानी कि नर्सेज हो गए या स्टाफ हो गया, बाकी लोग हो गए थे जिन्होंने अभी भी सुविधाएं अस्पतालों के अंदर दी जा रही है, मैक्स अस्पताल के डॉक्टर भी हैं उसके अंदर, मगर लगातार कहीं ना कहीं लगातार सुविधाएं जो दी गई है कोरोना काल के अंदर, उससे साफ जाहिर है कहीं ना कहीं पद्म अवार्ड के लिए दिल्ली सरकार ने जो तीनों नामों का चयन किया है और जो पैरामिलिट्री मेडिकल स्टाफ से भी नाम चयन किए जाएंगे उससे भी कहीं ना कहीं सुविधाएं जरूर मिली है। कोरोना काल के अंदर जो स्थिति भी जो कंट्रोल करी गई थी वो डॉक्टरों के द्वारा की गई थी और यही चीज चयन करने के बाद में भी निकल के आई है। जी
राजीव, देखिए ये जो नाम है, जो डॉक्टरों के नाम सुझाए गए हैं, ये दिल्ली सरकार ने पहला ऐसा कदम उठाया है जिसमें उन्होंने कहा कि कोरोना वॉरियर्स के नाम जो है वो पद्म अवार्ड के लिए भेजे जाएंगे। तो इसके बाद दिल्ली की जनता का क्या कुछ रुख है और 3 नाम जो चयनित हुए हैं उसके बाद उन तीनों डॉक्टर्स का क्या कुछ कहना है, किस तरीके की महसूस वो कर रहे हैं?
देखिए, बिल्कुल जिस तरीके से बात करें मैक्स हॉस्पिटल के संदीप जी की जो डायरेक्टर भी हैं मेडिकल डिपार्टमेंट के, मगर लगातार कहीं ना कहीं उन्होंने सुविधाएं भी दी थी और कहीं ना कहीं जनता भी उनसे संतुष्ट थी, क्योंकि जिस तरीके से संदीप जी का नाम सुझाया गया और कहीं ना कहीं कोरोना काल के अंदर डॉक्टरों की जो उम्मीद थी वो भी कहीं ना कहीं डॉक्टरों ने खड़ी होकर दिखाया और जनता भी यही चाहती थी कि डॉक्टर जो है उनके लिए वरदान के सामने के तौर पर सामने आए थे। मगर लगातार जिस तरीके से सुविधाएं दी गई, चाहे वो प्लाज्मा के द्वारा हो, ऑक्सीजन प्लांट के द्वारा हो, क्योंकि ऑक्सीजन के लिए भी कहीं ना कहीं जो दूसरी लहर के अंदर स्थिति बिगड़ी थी और उसके अंदर भी डॉक्टर की कहीं ना कहीं जद्दोजहद करते हुए नजर आते थे और छोटे छोटे जो माध्यम थे जिनके द्वारा ऑक्सीजन थोड़ी बहुत दी मिल सकती थी या फिर कहें ट्रीटमेंट जो ऐसे बनाए गए थे जरा कि लोगों को थोड़ी बहुत राहत मिल सके, मगर वो नाम भी सुझाए गए हैं। मगर लगातार दिल्ली सरकार अब कोशिश करती नजर आ रही है कि पद्म अवार्ड के लिए इन तीनों डॉक्टरों को सम्मानित किया जाए और जो पैरामेडिकल मेडिकल स्टाफ है उनको भी क्या कहते हैं अवार्ड से सम्मानित किया जाए। मगर लगातार जिस तरीके से कोशिश की गई है, जनता भी संतुष्ट है, क्योंकि जनता भी जानती है कि कोरोना काल के अंदर लोगों की सुविधाएं किस तरीके से थी और सरकारें किस तरीके से काम कर रही थी, मगर डॉक्टर ही एक ऐसा माध्यम था जो सबसे ज्यादा लोगों की जान बचाने के लिए सामने आए थे। जी
सामने आए थे उस समय और अब भी डॉक्टर्स लगातार सामने आते रहे हैं और डॉक्टर को भगवान का दर्जा दिया जाता है। राजीव, वो वाकई बहुत सराहनीय कदम दिल्ली सरकार का कह सकते हैं। जनता इस कदम से कितना संतुष्ट है, क्योंकि देखिए आए दिन जब हम देखते हैं तो पद्म अवार्ड के लिए कई अन्य ऐसी जो कह सकते हैं कि विभाग होते हैं वहां से लोगों के नाम भेजे जाते हैं, लेकिन इस बार जब डॉक्टर्स के नाम भेजे गए हैं तो जनता भी काफी खुश है, क्योंकि वाकई जो धरती पर भगवान की भूमिका निभाते हैं डॉक्टर्स, उनका ये कदम सराहनीय रहा।
देखिए, बिल्कुल सही कहा आपने। यहाँ पर बात करें जनता की तो जनता भी बिल्कुल संतुष्ट है, क्योंकि जनता भी जानती थी कि डॉक्टरों के माध्यम से ही लोगों की जान बचाई गई है। अगर अन्यथा डॉक्टर नहीं होते तो कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा बड़ी बड़ी दिक्कत आ सकती थी और लोगों की जो स्थिति थी वो चौंकाने वाली थी। क्योंकि पहला जो लॉकडाउन था उसके अंदर तो स्थिति तो सरकारों ने कोशिश की थी कंट्रोल करने की, लोगों को अंदर घरों के अंदर बंद कर दिया गया था। यहाँ तक कि कोशिश की थी कि घरों को लोग जो घरों से ना बाहर निकले, मगर जो उनकी जो प्लाज्मा के द्वारा जो इलाज ढूंढा जाता वो भी डॉक्टर के द्वारा ढूंढा जाता। और लगातार जो दूसरी लहर थी उसके अंदर भी स्थिति चौंकाने वाली थी, क्योंकि ऑक्सीजन को लेकर, बेडों को लेकर काफी बड़ी स्थिति थी। मगर डॉक्टर जो है छोटे छोटे ट्रीटमेंट के माध्यम से ही लोगों को संतुष्ट करते हुए नजर आते हैं। डॉक्टर भी और जो मरीज थे या फिर उनके परिजन थे वो उन इलाजों को कहीं ना कहीं माध्यम से कहीं ना कहीं अपने मरीजों का इलाज भी करते नजर आ रहे थे। मगर लगातार कहीं ना कहीं कोशिश जरूर की थी कोरोना काल के अंदर, और जनता अब बिल्कुल संतुष्ट है। और कहीं ना कहीं जो तीसरी लहर के खतरा बताया जा रहा है उसके लिए भी कहीं ना कहीं डॉक्टर ही सबसे ज्यादा सामने आएंगे। और डॉक्टरों ने अभी तक कोशिश की जा रही है लगातार कि जनता के लिए कहीं ना कहीं सुविधाएं उपलब्ध हो सके, मगर सरकारों की भी कुछ भूमिका बनती है। सरकार की जो अभी अस्पतालों के अंदर कुछ सुविधाएं कम है उनको भी बढ़ाए ताकि जनता के लिए और संतुष्टि हो सके और जनता जो है वो कोरोना की तीसरी लहर से कहीं ना कहीं बच सके और कहीं ना कहीं जो चौथी लहर के लिए भी अंदेशा कहा गया है उससे भी बच सके। जी
राजीव, 9427 लोगों की इसमें सिफारिश थी, जिसमें 740 लोगों के नाम सुझाए गए थे। अब जो डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया की अध्यक्षता में जो समिति बनी, उन्होंने किस आधार पर इन 740 लोगों में से 3 लोगों के नाम निकाले हैं?
देखिए, बिल्कुल सही कहा आपने। यहाँ पर जिस तरीके से लगातार कह सकते हैं 9427 नाम जो सुझाए गए थे कमेटी के माध्यम से, और उसके अंदर भी चयन किया गया कि किन किन नामों को चयन किया जाए और कहीं ना कहीं जिनको अच्छे कार्य किए थे उनको चयन किया जाए। इसीलिए 740 नाम सुझाए गए थे और उसमें से भी 3 नाम अभी सेलेक्ट कर लिए गए हैं और लगातार कोशिश की जा रही है कि और नामों के लिए देखना होगा केंद्र सरकार किन नामों को चयन करती है, क्योंकि जितने नाम दिल्ली सरकार भेजेगी उसके अंदर से किन किन नामों को चयन करके वो पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित करेंगे और पद्म जो अवार्ड है वो किस तरीके से दिया जाएगा अभी केंद्र सरकार के हाथ में होगा और केंद्र सरकार किस तरीके से अवार्ड को डॉक्टरों तक और मेडिकल स्टाफ तक किस तरीके से पहुंचाएगी, क्योंकि दिल्ली सरकार जो किस तरीके से मेडिकल डिपार्टमेंट के लोगों के नाम सुझा रही है उससे लगता है कि तीसरी लहर से बचने के लिए तो डॉक्टरों की सराहना होनी चाहिए और डॉक्टरों ने जो भूमिका निभाई थी उससे कहीं ना कहीं डॉक्टर भी संतुष्ट होंगे और उनका हौसला भी बढ़ेगा आने वाले दिनों के अंदर जो और ज्यादा तैयारी की जा सके और कहीं ना कहीं ऐसे वायरस से बचने के लिए डॉक्टर भी कहीं ना कहीं अपनी भूमिका जिस तरीके से निभा रहे थे उससे ज्यादा और दूसरी तरीके से जनता की मदद कर सके। जी
राजीव, इसी के साथ ये भी बताएं कि किस आधार पर इनके नाम चुने गए हैं और इसी के साथ जो पैरामेडिकल कर्मी हैं उनके नाम जो है वो कौन कौन से पैरामेडिकल कर्मी हैं जिनके नाम चुने गए हैं और कितने पैरामेडिकल कर्मियों के नाम केंद्र को भेजे जाएंगे।
देखिए, बिल्कुल सही कहा आपने। यहाँ पर बात करें कमेटी के माध्यम से, यानी कि मनीष सिसोदिया के अंडर में एक कमेटी बनाई गई थी जिसके द्वारा 9,427 नामों में से 740 नाम सेलेक्ट किए गए थे और उसके अंदर से भी 3 नाम सेलेक्ट किए गए, वो कमेटी के माध्यम से ही किए गए हैं। मतलब कमेटी के माध्यम से और जो पैरामेडिकल मेडिकल स्टाफ के लोग हैं उनके भी नाम चयन किए जा रहे हैं और लगातार कोशिश की जा रही है जितने भी मेडिकल डिपार्टमेंट के लोग हैं जिन्होंने अच्छी भूमिका निभाई है और कहीं ना कहीं लोगों के लिए जीवन दान के तौर पर सामने आए थे, वो कहीं ना कहीं उस नामों को चयन किया जाए और पैरामेडिकल डिपार्टमेंट के जो लोग हैं उनके नाम भी चयन किए जा रहे हैं और उसके सारे नाम कमेटी के माध्यम से और लोगों के सुझाव से ही चयन किए जा रहे हैं। जी
3 डॉक्टरों के नाम राजीव सुझाए गए हैं। इन 3 डॉक्टरों में खुद सीएम केजरीवाल ने बताया है कि काफ़ी अहम काम किए हैं, चाहे फिर वो प्लाज्मा थेरेपी हो, चाहे फिर वो जीनोम सीक्वेंसिंग हो या फिर RT-PCR test हो। इन्होंने ही इसकी दिल्ली में शुरुआत की थी जिसकी वजह से दिल्ली की जनता बच पाई है। तो अब सबसे अहम है जानना कि क्या इनके कोई बयान सामने आए हैं, क्योंकि जिस तरीके से इनके नामों पर मुहर लगी है वाकई खुशी की बात इनके लिए भी है।
देखिए, बिल्कुल जिस तरीके से बात करें डॉक्टरों की, तो डॉक्टरों ने जिस तरीके से भूमिका निभाई थी, चाहे वो प्लाज्मा डोनेट के द्वारा हो, प्लाज्मा के बैंक बनाने को लेकर हो, ये और या कहते RT-PCR test हो, क्योंकि दिल्ली के अंदर RT-PCR test इतनी आसानी से नहीं हुआ करता था और डॉक्टरों ने इसको सरल बनाया और लगातार कहीं ना कहीं जनता के लिए इस माध्यम से कहीं ना कहीं जो रिपोर्ट थी या फिर कहें पॉजिटिव जो रिपोर्ट थी वो कहीं ना कहीं जल्दी आती थी और कहीं ना कहीं कोशिश की जाती थी कि जल्दी से जल्दी लोगों को इलाज मिल सके। मगर यही चीज लगातार डॉक्टरों की तरफ से भी की गई थी और सरकारों की तरफ से भी की गई थी। मगर सरकार और डॉक्टर दोनों ने ही मिलकर एक जनता के लिए एक रास्ता बनाया था ताकि कोरोना की जो तीसरी लहर है, दूसरी लहर है या फर्स्ट लहर जो लहर थी उसके अंदर लोगों को बचाव किया जा सके। मगर लगातार जिस तरीके से कमेटी के माध्यम से डॉक्टरों का नाम सुझाए गए हैं, क्योंकि संदीप जी का नाम ले जो मैक्स हॉस्पिटल के डायरेक्टर भी हैं और मेडिकल डिपार्टमेंट के डायरेक्टर भी हैं और लगातार कहीं ना कहीं सीनियर डॉक्टर भी हैं और लगातार कोशिश की गई थी उनके माध्यम से भी, चाहे वो मैक्स हॉस्पिटल के अंदर क्या सकते हैं प्लाज्मा के द्वारा या फिर ऑक्सीजन के लिए या फिर बेडों के लिए लगातार कहीं ना कहीं सरकारों को जागरूक करते रहे थे और सरकारों के साथ साथ कोशिश भी करते नजर आ रहे थे कि जनता के लिए बड़े कदम उठाए जाएं। मगर देखना होगा कि आने वाले दिनों के अंदर कितने बड़े कदम उठाए जाते हैं सरकार के द्वारा भी और डॉक्टरों के द्वारा भी। मगर डॉक्टरों की तरफ से अभी तक ऐसा कोई जवाब नहीं दिया गया है कि वो कितने संतुष्ट है। मगर हाँ, उनको लगता जरूर है, क्योंकि हमारे पास जो जानकारी मिली है कि डॉक्टर अभी यही चाहते थे कि उनके नाम जरूर सुझाए जाए और वही चीज सरकारों ने की है। मगर जिस तरीके से अब उनको सम्मानित किया जाएगा केंद्र सरकार के द्वारा, तो साफ जाहिर है कहीं ना कहीं डॉक्टरों के भी हौसले बढ़ेंगे। जी।
ठीक है राजीव, बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुटने के लिए और तमाम जानकारी के लिए।